नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। बिहार में 38 नहीं बल्कि 41 जिले हैं। उपन्यास मैला आंचल रामधारी सिंह दिनकर की कृति है। ऐसा मेरा कहना नहीं है, बल्कि सक्षमता परीक्षा की जो आंसर की जारी की गई है उसमें यह जानकारी दी गई है। जी हाँ, सक्षमता परीक्षा की ऑनलाइन जारी आंसर की में यही उल्लेख किया गया है। जिस तरह यह सुनकर आप हैरान हैं, ठीक उसी तरह यह देखकर शिक्षक भी भौचक रह गए हैं। बिहार में 38 की बजाय 41 जिले की जानकारी आपको सामान्य ज्ञान की किताब में तो नहीं बल्कि सक्षमता परीक्षा की जारी आंसर की में जरूर ही मिल जाएगी। बता दें कि यह तो महज बानगी है, गड़बड़ी तो कई दिख रही है। बता दें कि सक्षमता परीक्षा को लेकर के आंसर की जारी कर दी गई है। वहीं जब शिक्षकों ने मंगलवार को कक्षा नौवीं और दसवीं की सक्षमता परीक्षा के उत्तर की पड़ताल की तो चौंकाने वाले तथ्य सामने आए। जिला स्कूल नव स्थापित के प्राचार्य अभिषेक अरुणाभ, शिक्षक विश्वजीत सिंह चंदेल आदि ने दावा किया कि जवाब सही भरे हैं और आंसर की में उत्तर गलत जारी है। मालूम हो कि 26 फरवरी से 6 मार्च तक ऑनलाइन परीक्षा ली गई थी। बता दें कि बिहार में करीब 2 लाख शिक्षक सक्षमता परीक्षा में शामिल हुए थे। बता दें कि आंसर की में प्रश्न संख्या की जगह QID का इस्तेमाल किया गया है। QID 3067 के सही जवाब में बिहार में जिलों की संख्या 41 बताई गई है, जबकि राज्य में 38 जिले हैं। QID 3065 के सही जवाब में बिहार के राज्य पशु का नाम बैल की जगह हाथी बताया गया है। QID 3034 के सही जवाब में नेपाल के पड़ोसी भारतीय राज्यों के समूह में सिक्किम भूटान बताया गया है। QID 3049 के सही जवाब में हिंदी उपन्यास मैला आंचल के लेखक फणीश्वर नाथ रेणु की जगह रामधारी सिंह दिनकर बताए गए हैं। बता दें कि सोशल मीडिया पर तो दर्जनों सवाल के जवाब खूब तेजी से ट्रोल हो रहे हैं। इस बीच आपको यह भी बता दें कि नियोजित शिक्षक पुरजोर तरीके से इसका विरोध कर रहे हैं। एक जानकारी यह भी दे दें कि अगर किसी उत्तर में गलती है तो अभ्यर्थी 21 मार्च तक ऑब्जेक्शन दर्ज करा सकते हैं। ऑब्जेक्शन दर्ज कराने के लिए अभ्यर्थियों को प्रति प्रश्न के हिसाब से पचास रुपए का शुल्क देना होगा। हालांकि बोर्ड की तरफ से सिर्फ उन्हीं प्रश्नों पर ऑब्जेक्शन स्वीकार किया जाए जिसका सपोर्टिंग दस्तावेज अभ्यर्थी अपलोड करेंगे। वहीं इसका भी विरोध शिक्षकों के द्वारा किया जा रहा है। दरअसल शिक्षकों का साफ तौर पे यह कहना है कि प्रति प्रश्न के हिसाब से पचास रुपए का शुल्क लेना सिर्फ और सिर्फ कमाई का एक जरिया है। आपको यह भी बता दें कि नियोजित शिक्षकों से जुड़ा मुद्दा बिहार में इन दिनों पूरी तरह से गरमाया हुआ है। दूसरी तरफ पटना हाईकोर्ट में ही शिक्षकों से जुड़ा मामला सुनवाई को लेकर के गरमाया हुआ है। इसी बीच मंगलवार को उनको लेकर के सुनवाई हुई, जिसमें पटना हाईकोर्ट ने फर्जी शिक्षकों से जुड़े मामले को लेकर के फैसला सुरक्षित रख लिया है। तो फिलहाल इस बीच आंसर की को लेकर के भी बड़ी जानकारी सामने आ गई है, बड़ी खबर सामने आ गई है कि जो भी उत्तर अपलोड किए गए हैं उनमें से कई सारे गलत हैं। तो वहीं अब देखना होगा कि शिक्षकों की ओर से किस तरह की गतिविधियां सामने आती है, आखिर शिक्षकों का इस गलत उत्तर को लेकर के किस तरह के रिस्पॉन्स होते हैं। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।